हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो स्मार्ट निटिंग चैनल तो फ्रेंड्स मैं आज आपको ये प्यारा सा सिंगल कलर में डिजाइन दिखाने वाली हूँ तो ये डिजाइन आप लोग बच्चों के लिए, जैन्स के लिए, लेडिस के लिए कहीं पर भी एपलाई कर सकते हैं तो डिजाइन की पहली शलाई हमारी सिधी सैड से शुरू होगी ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं हमारे डिजाइन की पहली शलाई पहली शलाई में क्या करना है जैसे आपने अपने पसंदिता नुसार बॉर्डर बनाया बॉर्डर बनाने के बाद ही हमारी डिजाइन की पहली शलाई रहेगी सिधी साइड तो चलिए तो सीधी साड में क्या करना है आपने पूरी शलाई अपनी तरफ रॉंग साड बनाना है ये है हमारी सीधी साड पर हमने बुनाई करनी है पूरी शलाई रॉंग साड ठीक है डिजाइन के पहली शलाई रॉंग साड बनाना इस तरह से पहली श्लाइ बना कर कम्प्लेट करेंगे हमारे डिजाइन की पहली श्लाइ बनकर कम्प्लेट हो गई तो दूसरी श्लाइ में क्या करना है पहला फंदा उतारना है ठीक है पहला फंदा उतारेंगे फिर एक दो फंदों की बुनाई करेंगे फिर एक फंदा उतारेंगे ठीक है फिर उसके बाद एक दो तीन फंदे की बुनाई एक फंदा उतारना एक दो तीन फंदों की बुनाई एक फंदा उतारना तो पूरी शिलाई आपने पहली शिलाई ऐसे ही करना तीन फंदों की बुनाई एक उताना तीन फंदे की बुनाई ठीक है पहले श्लाइम में आपने रॉंग साड़ ही हमारी तो इसी तरह से बनाएंगे तीन फंदे की बुनाई एक उतारा एक दो तीन फंदों की बुनाई एक उतारा एक दो तीन फंदों की बुनाई एक बिना ब एक दो उस तरह से एक दो तीन फंडों की बुझा है एक फंदा बेना बने उतारा यह हो गई हमारी पहले शिलाई को है अब डिजाइन की दूसरी स्लाई हमारी सीधी सैड क्या करना हे हमने बुझा एका से तीन फंदे को हमने बुनाई करा फिर ये देखिए पता चलड़ा इजिली बिना बूने उताराओ थीक है इस तरह से पूरी शलाई बाहर की तरफ बनाएंगे तीन फंदा उतारना एक फंदा बिना बोने उतारा जैसे पहली श्लाई में करा था सेम वैसे ही करना है दूसरी श्लाई में एक दो तीन फंदा बनाया एक फंदा बिना बोने उतारा तो दूसरी श्लाई इस तरह से बना कर कंप्लेट करेंगे एक, दो, तीन, एक फंदा उतारा, एक, दो, तीन फंदा उतारा, तीन फंदा बनाए, एक फंदा उतारा, एक, दो, तीन फंदे की बुनाएं करें तो यह वह हमारी दूसरी शलाई complete ठीक है, बढ़ते हैं तिसरी शलाई की ओर तीसरी शलाइ में क्या करेंगे? ध्यान से देखिए ये देखिए ये जो हमने उतारा वफन्दा है एक, दो, तीन एक उतारा, अब क्या करेंगे? अब यहां से, फिर से उन्हे फंदों को हम वैसे ही बनाएंगे, जिन फंदों की तो, तीन, फिर एक बिना बोने उतारा, एक, दो, तीन, एक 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 उतारा. तो लगातार हमने तीन शलाई में जिस फंदे को उतारा उतारना है और जिस फंदों की बुनाई करी बुनाई करना है तो यह हो गई हमारी तीसरी शलाई complete चौती शलाई के रुबटते है चोतिश लाई में क्या करना है हमने पूरी शलाई अंदर तरफ अपनी तरफ बुनाई करनी है चोतिश लाई में कुछ भी नहीं करनी पूरी शलाई हमने अपनी तरफ बुनाई करनी है यह हमारी सीधी सैड़ पर रॉंग सैड़ बुनाई करनी है इस तरह से इस तरह से पूरी श्लाई बनाकर कम्प्लेट करें चोति श्लाईर से यह हमारा सीरीफ और सरीफ चार श्लाई का डिजाइन अचल मिए हो गई हमारी स्लाए चाथ चोन से रहे डिला हैं हम इसमें एक फंदा द तर रहे हैं तिन फंदो पर को दो की श्लाई चाण a खालब में द्यान से देखना कि जहसे हमने यहां पर एक फंड उतारा एक दो मेन उतार लाएक दो कि बुगनाय को अब इक गाएं तरके दो मेन थेकandelków कि पालियो डिग सब्सक्राइब है एक, दो, तीन, इस तरह से, अब एक उतारना है, फिर तिन फंदों की बुनाई करने, एक, दो, तिन उतारना, ये रिखिए हमारा जो उतारावा फंदा है, वो इजीली पता चल रहा है, फिर उसकी बुनाई करनी है, फिर उसकी अगले वाले फंदे को उतारना है, इस तरह से, एक, दो, तीन फंदे की बुनाई करने, एक उतारना, एक, दो, तीन फंदे की बुनाई करने, फिर एक उतारना, फिर एक, दो, तीन फंदे की बुनाई करने, फिर एक उतारना, फिर एक, दो, तीन फंदे की बुनाई करने, एक उतारना, फिर तीन फंदे की बुनाई करने, त पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे फिर तीन की बुनाई करेंगे फिर बिना बुने उतारेंगे एक फंदा फिर तीन की बुनाई करेंगे तो इस तरह से चार्शलाई बना कर कम्पलेट करना फिर उसके बाद चार्शलाई जैसे कम्पलेट करना फिर से हमारा डिजाइन का मतब स्टार्ट एक तो सीवाद क्या करना है आपने की बुनाई करने एक बीना पोनें उतारना तीन फंदों की बुनाई करने एक कुना पोने उतारना स्टार्टिंग म में फिर दो ठीक है धिर से छार श्लाए कम्प्रिट करना फिर से उसके बाद सीडार tapped फिर से क्या करना तीन फंदों की बुनाई करनी स्टार्टिंग में एक बिना बुने उतारना तो इस तरह से आपने जब तक चोथे नंबर तक आप बिना बुने नहीं उतारते हुए आपका वाता है जैसे पहले वाले में एक को उतारा फिर चार शिलाई बुनाई करा फिर चा चारशलाई बुनाई किया बस यही हमने सेम रिपीट करना है इन चारों को बारी बारी से चारशलाई करते हुए ठीक है तो इस तरह से हमारा डिजाइन कम्प्लीट होते हुए जाएगा और इस तरह सा हमारा डिजाइन का लुक बनेगा यह दिखिए तो बहुत ही प्यारा सा डिजाइन का लोग है तो यह डिजाइन आप लोग जैन्स के लिए लेडिस के लिए बच्चों के काडिगन में कहीं पर भी एपलाई कर सकते हैं तो ठीक है दोस्तों बाई थैंक्यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में